नमस्कार आप सब देख रहे हैं उदितराज न्यूज मैं एक पार फिर आपके साथ सारी कासा हूँ लेकर आई हूँ कुछ खास लखनो समाजवादी पार्टी के पूर्व केबिनेट मंत्री आजम खान के जन्तिन पर लगाया गया रग्द शेवेर रग्द शेवेर में 50 से अधिक समाजवादी पार्टी कारेकरताओं ने दिया रग्द दान साथ ही समाजवादी पार्टी के सदस्यों ने मरीजों को बाटे फर्म इसी के साथ समाजवादी पार्टी के कारेकरताओं ने आजम खान के सेहत के लिए करी दुआएं एशे उदितराज नियूस से लखनाव संबरदादा प्रभात कश्यव की खास रिपोर्ट देखते रही है उदितराज नियूस इसलिए आज हम लोगों ने आजम खान साब से सिखते हुए आज लोगों को ब्लड डोनेट किया है क्योंकि आज फुसी का महल नहीं है क्योंकि जिस तरीके से भाजबा हुकूमत ने उनको परिशान कर रखा है उनके घर खानदान को तीन सो से जादा मुकर्मे लिख रखे हैं फर्जी इसलिए ये खुसी का महल नहीं है और इस तरीके से जालिम हुकूमत कुछ काम ना करके जनता को परिशान किया है आज हर तरफ जिधर भी चले जाएए चाहे इस सहर में चले जाएए लोग परिशान है और हम लोगों ने जनाब मुहम्मद आजम खान साहब से सीखते हुए आज ब्लड डोनेट किया है ताके जो लोग परिशान हाल है जो लोगों को ब्लड नहीं मिल पा रहा है उन लोगों की मदद की है कितने लोगों को ब्लड डोनेट किया है आज हम लोगों ने कम से कम नहीं पाथ पचास साथ को ब्लड डोनेट किया है और उन लोगों से उजारिस की है सभी से जनाम मुहम्मद आजम खान साथ के लिए दुआ करें इतार हमने अप्पिल किये कि उनके लिए दुआ कीजिए ताके उपरवाला उनके लिए रास्ते खुले और इस जालिम हुकूमत को नस्को नाबूद कर दे तो यह थी हमारी आज कुछ खास बात फिर मिलते हैं आपसे एक नई अपडेट के साथ तब तक आप सब देखते रहें उधितरास मैं सारी कसा हूँ आपसे इजाज़त चाहती हूँ धन्यवाद